सवाल है दुश्मन की सीमा में बिना पता लगे घुसकर उस पर सोरदार हमला करने के बाद देना नुकसान उठाए लौट आने का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? जवाब है इस तरह के एक गौमर की मदद से दुश्मन पर अपना दबदबा बनाये रखने की होड की कारण है पिछले सो बरसों में बाउमर्स का विकास बड़ी तेजी से हुआ है मगर लडाई के मैदान में ये इतने महतुवपूर और अनिवार हत्यार कैसे बन गए? आपसी तकराव और युद्ध हमेशा से ही मानव के अस्तितव का एक हिस्सा रहे हैं और जीत हमेशा उसी की हुई है जिसके पास ज्यादा उन्नत टेकनोलोजी होती है सदियों से दुश्मन पर नई तलवार, तोप, टैंक या टॉपीडों से आकस्मिक हमले तो होते आये हैं पर हमेशा ये हमले समुद्र में या सक्त और सुखी जमीन पर ही होते थे जरा कलपना कीजे कि जब दुश्मन पर पहली बार हवा से हमला हुआ होगा तो उसे कैसा जटका लगा होगा कस्तावेश के हिसाब से पहली बार हवाई जहाज से बंब सन 1911 में लिब्या में गिराये गया था इटैलियन अफसर जियूलियो कैपोटी ने अपने तुर्क दुश्मनों पर इसे गिराये था जिन्नोंने इससे निहायत घट्या हरकत करार किया था सोचने का वो भी एक नज़रिया है आज ये सोचना भी है संभवसा लगता है कि उस समय युद्ध का ये कितना अजीबो गरीब तरीका रहा होगा क्योंकि कुछ साल पहले ही तो हवाई जहास की खोज हुई थी लकड़ी और कपड़े से बनी इन शांदार मशीनों को एड़वर्ड के वनशज फ्लाइंग मशीन्स कहते थे बेखबर दुश्मन पर बम ले जाकर अचानक से हवाई हमला करना आपको युद्ध में बड़ा फाइदा पहुचाता है वो आपके हमले का जवाब नहीं दे पाता है कितनी घलत बात है शुरुवाती बॉमर ज़्यादा सोफिस्टिकेटिड नहीं थे दरसल वो बॉमर थे ही नही ये है ब्रिस्टल F2B जसमें V12 रोल्स रोइस स्टारकन 3 एंजन लगा है बुन्यादी तोर पर लकड़ी और कपड़े से तयार किया गया ये विमान सब 1917 का है अपने जमाने के हिसाब से पहत भुर्तिला था मूल रूप से ये फाइटर था तो हुल लेने और दूसरे विमानों को गिराने के लिए इसे बनाया गया था तो ऐसी मशीन से बं कैसे गिराए जा सकते हैं नीची उनान धरते हुए आपको खुद अपना टागेट देखना होता था नैविगेशन के लिए कोई मदद मौजूद नहीं थी दूर तक ठीक से देख सके इसलिए दिन का साफ होना बहुत जरूरी था टागेट दिख जाने के बाद आप ऐसे बं उठाकर उसे बगल से नीचे खेट देते थे गोल मिलाकर बस इतना ही किया जाता था निशाने पर बं गिरा पाना बड़ा ही मुश्किल हुआ करता था चलिए करके दिखाता हूँ वो रहा मेरा निशाना और यह है मेरा बं उड़ा दूँगा दर्वाजा खुलता था और बं गिरा दिया जाता था परिशानी ये थी कि आप निशाने के ठीक उपर आकर बम गिराते थे सीधा नीचे गिरनी की बजाए बम निशाने से आगे जाकर गिरता था एक्राफ्ट का मुमेंटम बम को भी मिलता था वो उसी दिशा में आगे जाता था और निशाना चूप जाता था दरवाजा खुलेगा बम गिराया जायका दरवाजा खुला बम गिरा दिया बम को मिलने वाले मुमेंटम को ध्यान में रखते हुए निशाने से पहले ही बम को गिराने से वो सही जगर पहुचता था सही अन्नाजा लगाना बहुत महत्वफून था जैसा आपने देखा मैंने सही निशाना लगाया था पर सच यही है कि किसी युद्ध के दौरान मामला किसमत के हाथ होगा निशाने पर बम गिरे इस संभावना को बढ़ाने के लिए ज्यादा बम गिराना एक समाधान था इस मकसद को ध्यान में रखते हुई पहला बमर बनाया गया ज्यादा शक्तिशाली एंजिन के लगाने से बहुत फरक आया ये सन 1934 में बना हौकर हाइन है जिसमें 640 हौस पावर का रॉल्स रॉयस केस्ट्रिल एंजिन लगा था और इसी कारण वो एक्राफ को मेटल से बना कर मजबूती दे पाए थे वो ज्यादा दूर तक ज्यादा तेजी से उड़ सकता था और उसमें ज्यादा बम ले जाए जा सकते थे कुछ रैक सिर्फ बम रखने के लिए बनाये गये थे इस बॉमर से ज्यादा बम कम समय में सही निशाने पर फेके जा सकते थे पर दूसरे विश्मिन लिद्ध की शुरुआत से पहले तक बॉमर का दबदबा खत्म होने लगा था नए हथियार और रेडार टिकनोलोजी के आ जाने से दुश्मिन को आते हुए बॉमर का पता लग जाता था बॉमर अपना काम कर पाय उसके पहले ही उसे मार गिराया जाता था ऐसी बाते होने लगी थी कि हवाई बंबारी के अभियान बंद कर देने चाहिए परसन 1942 में एक ऐसा नया विशाल बॉमर विकसित हुआ जिसने युद में मित्र राश्ट्रो की तकदीर ही बदल डाली थी इसमें हर सवाल का मोतोर जवाब था और बेहत ज्यादा विनाश की ख्शमता भी थी ये शांदाव एरक्राफ एरो लांकस्टर है जिसने बहुत से पाइलर्ट्स को हीरो बनवा दिया सन 1942 में इसे ब्रिटिश वायू सेना में शामिल किया गया था सन 1945 में युद्ध खत्म होने तक साथ हजार विमानों ने युद्ध में हिस्सा लिया था प्रिटिन द्वारा की गई हवाई बंबारी का दो तिहाई हिस्सा इनी ने गिराया था बॉमर्स के सामरिक महत्वों को बड़ी दमदारी से फिर उसकी जिगर पर पहुचा दिया था तो लांकस्टर इतना कुछ कैसे हासिल कर पाई थे सबसे पहली और सबसे महत्वों की बात पावर की बहुत आया थी एड़ हजार हॉस पावर वाले चार शांदार रोल्स हुएस्ट मरलिन एंजिन थे ये बही एंजिन थे जिन्होंने स्पिट फायर को अध्भुत सफलता दिलाई थी बारह सिलिंडर अर्थालिस बैल वाले मरलिन एंजिन की किपासिकली 27 मीटर थी इन इंजिनों के साथ छे बड़े फ्यूल टैंक थे जो इस बामर को 32 किलो मीटर की रेंज देते थे ये बामर 6000 मीटर की उचाई पर 440 किलो मीटर प्रती घंटे की रफ़तार से उन पाते थे इसलिए दुश्मन की गोली बारी की पहुँच से उपर रहते थे लैंकेस्टर को किसी पाइटर या किसी अन्यसाधारन हवाई जहाज में बड़ा बहुत फेर बदल करके बॉमर नहीं बनाये गया था उसे उसकी बम रखने की जगे की इर्दगिर्धी डिजाइन किया गया था ये बम रखने की जगे ऐसी वैसी नहीं थी 10 मीटर बाई डेढ़ मीटर की इस जगे में 10 तन वजन के बम रखे जा सकते थे इसमें अलग अलग तरह के कई बम एक साथ रखे जा सकते थे ये 1800 किलो का बम जो पूरी सड़क तबाह कर सकता था ये बड़ा तॉल बॉय बम चोवन सो किलो वजनी था कारखानों जैसी मजबूत और पड़ी इमार्दों को बर्बाद करने की ख्शमता रखता था और इस Grand Slam Earthquake Bum का अपना वजन ही 10 तन था ये अब तक बनाया गया सबसे भारी Bum था ये 9 मीटर मोटे कॉंक्रीट को भेच सकता था रीमफोर्स मिल्टरी इंस्टॉलेशन को तहस नहस करने की ख्शमता रखता था इस विशाल जखीरे को लेकर Lancaster Bumar ने बंबारी की प्रभावशाली मुहिम शुरू कर दी थी बंबारी परंपरागत सैनिक ठिकारों तक ही सीवित नहीं रह गी थी शहर, काखाने और आम नाघरिक भी हमलों का शिकार बने थी इन हमलों का जवाब देने की जमनी ने अपने रेटावों में धारी सुभार किया वामर स्क्वार्टरन का पता 160 किलोमेटर दूर से ही लग जाता था Lancaster का एर फ्रेम पूरी तरह धातु का बना था बेहत मजबूत था और हर जगए पर गनज मौजूद थे आगे, बीच में, और पीछे ये तरर्स पावर स्विवलिंग थे इसकी गन टागेट को बड़ी कुछलता से ट्रैक कर लेती थी फुर्तिले फाटर प्लेंस भी नहीं बचपाते थे जान बचाने का सबसे अच्छा तरीका था कि आप रात के अंधिरे में उडान भरे ये दिके दुरान जबातर लैंकेस्टर्स ने ऐसा ही किया था अकेले बॉमर को लेकर दूर हमला बोलना तो आत्म हत्या करने जैसा था रात ने उडान भरने से जान का खत्रा कम हो जाता था पर विमान का नविकेशन और टागेट पहचानना मुश्किल हो जाता था साड़े 4000 मीटर की उचाई पर 440 किलो मीटर प्रती घंटे की रिफ्तार से उड़ते हुए टागेट को पहचानना और उस पर हमला करना कितना मुश्किल होता होगा नए ट्रेट्स पर जाने वालों को इसकी आदत हो गए थी इसे वो ब्लाइंड बॉमिंग कहते थे अगर आप नक्षे पर अपने टागेट को जानते हैं इस तरीके को डेड रेकनिंग कहते हैं इस काम को आसान बनाने के लिए लैंकस्टर में कई इलेक्ट्रोनिक उपकरण लगाये गए थे इस प्रकार के सर्वश्रेश सिस्टम को नाम दिया गया था H2S इसे बाद में बने लैंकस्टर में यहां नीचे इस पॉड में लगाया गया था यह रेडार पर आधारित था और नैविगेटर को विमान के नीचे और आगे आने वाले लैंड मार्क्स की जानकारी देता था ताकि सरूरी दिशा परिवर्थन किया जा सके जब टागेट का पता मिल जाता था तब एक कंप्यूटर की मदद से बॉम एमर का काम शुरू होता था वो बम गिराने का सही समय तेय करता था यह काम कुछ इस तरह किया जाता था तो शुरू करते हैं मैं करीब 40 किलो मीटर प्रती घंटे की रिफ्ता से फिसलता हुआ नीचे जाओंगा टागेट यहां से करीब 50 मीटर दूर है और इस बम का वजन करीब सवा 2 किलो है तो मेरा अनाज़ा है कि करीब 10 मीटर पहले मुझे बम गिराना होगा ठेक है तो एक कोशिश करते हैं चले और अब मैं बम गिराओंगा इतनी सारी टेकनोलोजी के बाद भी बम गिराना किस्मत का खेर था परसंद 1943 में अपनी एक मुहिम के दौरान सही जगह पर बम गिराने में लैंकस्टर को नाटकिये सफलता मिली थी डैम बस्टर बम गिराने का वाक्या बंबारी का सबसे मशूर वाक्या है इन रेड्स का मकसर रूर नदी पर बले तून बादों को नुखसान पहुँचाना था जर्मनी के आउद्योगी इलाके की 75 पतिशत जल वितरन वबस्था को अस्त वेस्ट और जर्मन मैनुफैच्टरिंग इंडस्री को ठप करा देने का इगादा था ये खास अब की बम इस तरह डिजाइन किया गया था कि वो गिरते वक्त 500 आर्पियम से उल्टा घूमे ऐसा करने से पानी पर तकराते ही बम उच्छलना शुरू कर देगा और बांध में लगे सुरक्षा बैरियर को लांग जाएगा जब वो बांध की दिवार से टकरा कर डूँएगा तो ऐसी जगर जाकर फटेगा जहां सबसे ज़्यादा नुक्सान होने की संभाव ना है सही उच्छाल हासिल करने के लिए बम को सही एंगल से गिराना जरूरी था और ये तबी संभ़ था जब बंग को ठीक 18 मीटर की उंचाए से गिराया जाए उस जमाने में विमान का इंस्ट्रुमेंटेशन जिस तरह तक बिकसित हो पाया था ये बड़ा मुश्किल काम था समस्या का हल निकालने के लिए विमान के निचले हिस्से में दो लाइट बीम्स लगाए गए उन्हें इस तरह सेट किया गया था कि जब प्लेन ठीक 18 मीटर उंचा ओर रहा होगा तब ही दोनों बीम्स मिल सकते थे पम गिराओ भाई उस रात रेडार और एंटी एकरार फारिंग से बचने के लिए 617 स्कौर्डरन के विमान आरेफ सकैम्टन से जर्मनी तक सिर्फ साथ मीटर की उंचाई पर ही उड़े थे और जैसा लोग कहते हैं बाकी सब तो इतिहास है बहुत ज़्यादा बम टागेट पर ही ठड़े थे फिर भी भारी किमत चुकारी पड़ी थी 19 में से 8 विमान बापस नहीं लोट पाए थे पूरे युद्ध के दौरान कुल 3500 विमानों का नुसान हुआ था ऐसा माना जाता था कि मार गिराए जाने से पहले एक लैंकेस्टर तीन हफते ही उनाने भर पाएगा बहुत सी मशूर लड़ाईयों में ये काम्याब रहा था पर युद्ध को ये खत्म नहीं करा पाया था वो काम इसने किया था अगस्ट सन 1945 में हिरोशीमा और नागासाकी पर परमानू बम गिरा कर हवाई बंबारी ने एक बिलकुल नया मगर विभथ सुरूप धारन कर लिया था दो परमानू बमों ने मीलों दूर तक मानव सभेता का बिनाश कर डाला था कुछ ही सेकंडों में लाखों लोग जान से हाथ दो बैठे थे जापान ने तुरंथी अमरीका के सामें हत्यार डाल दिये थे दूसरा विश्विद लगभग तभी खत्म हो गया था एक बॉमर के लिए सबसे काम्याब मगर सबसे शर्मनाक दिन था थोड़ा फेर बदल जरूर किया गया था पर ऐसे ही B-29 सूपर फोर्ट्रेस बॉमर ने वो घिनोना बम गिराया था अमरीकी वायू सेना में इसे सन 1944 में शामिल किया गया था वो अब तक का सबसे बड़ा और सबसे शक्तिशाली बॉमर था और सबसे महत्वपूर बात ये थी कि ये ये यूरोप से उडान भर कर सुदूर पूर्व के देशों पर हवाई हमला कर सकता था एक आम लैंकेस्टर बॉमर बम गिराने की मुहिम के दोरान करीब 1600 किलोमेटर तक उड़ सकता था बी-29 इससे चार गुना ज़्यादा उड़ सकता था अपनी कुछ खास विशेश्टाओं के कारण ही बी-29 की रेंज इतनी बड़ी हो सकी थी इसके चारों इंजनों की शमता बढ़ाकर 9000 हौस पाउर कर दी गए थी जो लैंकेस्टर से करीब 50 प्रदिशत ज्यादा थी इसलिए वो तेजी से ज्यादा दूर तक जा पाता था और इनी विशेश्टाओं की वज़े से ये विमान 9000 मीटर से ज्यादा की उचाए पर उड़ पाता था लंबी उडान के दोरान फाइटर फ्लेंस के संभावित हमलों से बच पाता था विमान को इतनी उचाए पर ले जाने के लिए जहां हवा कम होती है इसका विंग स्पैन 43 मीटर रखा गया था इस उचाए पर हवा की कमी के अलावा उसका तापमान जमाव बिंदू से 50 दिगरी नीचे होता है इसलिए B-29 ऐसा पहला बॉमर था जिसके अंदर का दबाव पढ़ा कर उसे बाहर के बातावरन से सील कर दिया गया था केबिन का तापमान और दबाव आराम दाएक बना रहता था सबसे बढ़िया नजारा इसके कॉक्पिट में बैठने वाले को मिलता था ऐसा लगता था कि आप एक एरोडाइनमिक ग्रीन हाउस में बैठे है B-29 में कोई गंच चलाने वाला नहीं होता था इसकी बजाए इसमें दस गंज ऐसी लगी थी जनी रिमोट से चलाया जाता था कम लोगों की जान खतरे में पड़ती थी पर B-29 में बंब का निशाना लगाने वाले की जान यहां आगे के हिस्से में बैठने के कारण कुछ ज़्यादा ही खतरे में रहती थी बंबारी के मामले में अमरीकी रणनीती बिटिश रणनीती से बिलकुल अलग थी नागरिकों की जान न जाए इसलिए शुरुआत में अमरीका इंवस्ट्रिल टागेट पर बंबारी करता था सही टागेट चुनने के लिए नई कंप्यूटर बॉम साइट का आविशकार हॉलन वासी कारल नौडन ने किया था जो करीब करीब लैंकस्टर के निशाना लगाने की प्रणाली से काफी कुछ मिलते जुलती थी विमान की उंचाई उडने की रफ्तार दिशा बंब की अंतिम रफ्तार आदी बातों का ध्यान रखते हुए बंब गिराने का समय तैय किया जाता था ये सिस्टम और एक कदम आगे था पहली बार ऐसा हुआ था कि बंबारी के दौरान विमान का नेंतरन भी इसके पास चला जाता था बंब गिराने का काम आटोमेटिकली किया जाता था इंसानी घलती के संभावना खत्म कर दी गए थी जब जापान के विरुद चल रहे युद्ध में करमाहा टाई तब अमरीका की रननीती में बदलाव आया अब वो खास टागेट्स पर हमलों को केंदरित करने की बजाए रहाइशी इलाकों पर भी जोरदार हमलों की बात सोचने लगे थे इसी रननीती के कारण हिरोशीमा और नागासाकी पर दो परमाणू बम बिना आगे पीछे सोचे गिराए गए थे B-29 बॉमर्स ने इतिहास के इन सबसे विद्वनस्वत बमों को गिराया था और एक नजरी से देखें तो वो दुनिया के सर्वश्रेष्ट ऐसे बॉमर थे जो पिस्टन इंजिन से चलते थे और ये उनके द्वारा किये गए आखरी महत्वपून हमले थे 1950 के दशक में कोरियाई उद्व में भी इनका इस्तेमाल हुआ था पर एक नई टेकनलोजी आ जाने की वज़े से अचानक ही इनका इस्तेमाल रुखसा गया जेट इंजन आ गए, होश्यार बम बनने लगे, विमान उणाने और निशाना लगाने की नई तकनीक बिकसित हो गई और छोटे विमान बनने लगे, इस तरह के टॉनेरो जी आर फोर एक शांदार विमान है, जिसे चलाने वाले पाइलर्स को बेहर्द स्किल्ड होना चाहिए इनकी फ्रेनिंग में चार साल लगते हैं और लाखो पाउन्ड खर्च होते हैं जिट एंजिन के आजाने से बॉमर्स के डिजाइन में एक क्रांतिकारी बदलाव आया अब उतने बड़े विमान, उतनी उची उडान और उतने भारी भरकम बमों का बनाना ज़रूरी नहीं है इस बॉमर्स का विंग स्पैन सिर्फ 14 मीटर है इसलिए ये चोटा, देज और बवा का फुर्तीला है कई दशकों तक बड़े से बड़े बॉमर्स बनाए जाते थे लेकिन एकाय के चोटे होना शुरू हो गए, पुराने बॉमर्स के आकार के हो गए जान बचाना ही इसका मुख्य कारण है उचाई पर उड़ना सुरश्चित रहने का तरीका था लंबी दूरी की मुहिंग पर जाने बाले बॉमर्स को सफिस्टिकेटेड रिडार, धरती से हवा में मार करने वाली मिसाइल और सूपर सॉनिक फाइटर्स का सामना करना पड़ता है टॉर्नेडो की रणनीती है रिडार की नजरों से नीचे तेज उडान भरो अगर दुश्मन के इलाके में देख लिया चाए तो टॉर्नेडो के पास बचने के कई तरीके है दुश्मन को पीछे छोड़ लॉट आना सुरक्षा का बुनियादी तरीका है और इसके लिए बहुत ज़्यादा पावर की दरुवत होती है टॉर्नेडो में दो टर्बो यूनियन आरवी 99 जेट एंजिन लगे है ये इसे साड़े 2300 किलोमेटर 30 घंटे की सूपर सॉनिक स्पीड दिलाते है एंजिन का थर्ष्ट 4100 किलो तक होता है आफ्टर बरनर्स का उप्योग करके इसे 6350 किलो तक बढ़ाया जा सकता है प्रष्ट बरनर्स के दोरान अलग अलग रफटार पर ज्यादा से ज्यादा अजल्की देने के लिए विंग अज़स्ट होते है इन्हें आगे लाने से धीनी रफटार पर विमान को आसानी से खुमाया जा सकता है प्रफाइल एरो डानेमिक हो जाता है खत्रे से बच निकलने की ख्शमता पर इस विमान को पूरा भरोसा है सिर्फ इस एक सुरक्षा गन पर 27 मिलिमीटर पोर की बाउजर एक मिलिट में 1700 गाउन फायर कर सकती है एक विमान के तरह इसमें चाहे जितने भी खूबिया हो पर इन बमों के बिना वो किसी काम की नहीं है इन बमों नहीं इसे एक कारगर बॉमर बनाया है परमपरादद बमों को सिर्फ प्रक्षेपित किया जाता था वो बलिस्टिक होते थे उनके लिए टागेट ढूना किसी और की जिम्मेदारी थी उनके पास अपनी कोई शमता नहीं थी और सही जगे गिराना बहुत ज़रूरी था आज के जमाने के बम विमान के संपर्क में रहते हैं सही टागेट पर सही प्रकार से प्रहार के लिए ये ज़रूरी है इन बमों को इन पर लगे जीपियस को विमान से निकलने वाली अद्रिश लेजर क्रेणों द्वारा निर्देशित किया जाता है इसकी एक्यूरेसी ने इस बम को ज़्यादा विधवनसक बना दिया है अब ज्यादा बड़े बम ले जाना ज्यादा बड़ी संख्या में बम ले जाना बिलकुल भी ज़रूरी नहीं है टॉनेडो ये काम अब सिर्फ एक बम से कर पाता है ऐसा दावा है कि पेव वेव जैसे बम किसी खास इमारत के किसी खास कमरे को निशाना बना सकते है बुराने जमाने के बॉमर्स के साथ ये संभब नहीं था पर ये विमान और इसके हथियार दिन होया राग किसी भी मौसम में अपना काम कर सकते है दूसरे विश्वयुद्द की नेविगेशन टेकनोलोजी अब और भी विकसित हो गई है GPS और टरेन फॉलो करने वाले रेडार की मदद से कंप्यूटर बहुत एकुरिट निशाना लगाते है बंबारी अब बुराना किसमत का खेल नहीं रह गई है टॉर्नेडो के पालेट को हर समय इस बात की जानकारी होनी चाहिए कि वो कहा है और उसे किस चीज को निशाना बनाना है एक्राफ के कंप्यूटर जो जानकारी एकठी करते हैं वो पालेट के सामने इस हेड डिस्प्ले पर आ जाती है तो इसे उडाने वाले को कैसा लगता होगा मैं इसे सच में तो उडा कर lado क्यों कि ट्रेणिंग के लिए मेरे पास चार साल का समय नहीं है पर मेरे लिए और इसे सीखने वाले पालेट के लिए जो सिमुलेटर बनाए गया है उसमें बैठकर हम अपनी गलतियां पहले ही कर सकते है ये एक विशाल कंप्यूटर गेम जैसा है विमान उडाने के सारे फंक्शन्स और पूरा रोमांच आप महसूस कर सकते है तो शुरू करते हैं उडान से जुड़े सभी पैरामीटर्स यहां तक की दुनिया के किसी भी खास इलाके के किसी खास समय के मौसम के हालाग भी इसमें प्रोग्राम किये जा सकते है पुराने बावर्स की तुन्ला में सबसे बड़ा बदलाब इसे चलाने वालों की संख्या में आया है यहां दो लोग बैठ सकते हैं एक पाइलट और दूसरा वेपन्स ओपरेटर तो क्यों मैं एक चक्कर लगाया जाये चले जब कॉक्पिट बंद हुई तब मुझे इस बात का सही एहसास हुआ कि यहां कितनी कम जगह है सिर और कंदे हिला पाने के लिए कुछ भी करने के लिए जगह नहीं है मैं पूरी तरह से कंप्यूटरों से घिरा हुआ हूँ थोड़ा सहम सा गया हूँ अगर आप परसनल कंप्यूटर ठीक से समझते नहीं है तो आपको यहां नहीं होना चाहिए दोनों आफ्टर बंद जला दिये गए है हमें जल्दी से जल्दी टेक ओफ स्पीड हासिल करके जमीन छोड़नी है शूली से सबाथ तीसदो किलोमीटर प्रती घंटे की रफ्टार सिर्फ 20 सेकंड में मुझे 900 किलो का पेववे त्री बंग गिराना है जो हमारे राइट विंग के नीचे लटका है एक टापू पर हध्यारों का जखीरा उडाना है हम आवाज की रफ्टार से थोड़ी कम रफ्टार पर नीची उडान भरेगे रफ्टार हमला शुरू हो गया है यह कुछ बात भी जैसे ही हमले के लिए बिमान मुडा उस पर और उसमें बैटे पाइलर्स पर दो जी का दबाब था पाइलर्स ने विशेश जी सूट पहन रखे है इसलिए कि आखों के आगे अंधेरा नचा जाए दिमाग में खून का आना जाना ज्यादा न बढ़ जाए टागेट राइट विंग से कुछ हट कर है मेरा काम है कि लेजर को टागेट पर लोड कर दू ताकि बम को गाइड किया जा सके बम चल पड़ा है जी फोर्स बहुत ज़्यादा होती है रफ्तार ज़्यादा होती है भिमान में मौझूद टेकनलोजी बेहत उन्नत है पाइलट अपनी मानसिक और शारिरिक शमताओं की सीमा पर पहुँच जाते है कौन विश्वास करेगा कि इस सब की शिरुवात सौ बर्सों से भी कम समय पहले लक्री और कपड़े से बनी फ्लाइंग मशीन से फ्री थी प्री आशले की शिरुआ है